नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Vastu Guru में। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि गुरुवार के दिन आप हल्दी का ऐसा क्या उपाय करें जिससे आपकी ज़िंदगी पलट सकती है। हल्दी का Vastu में क्या महत्व है, Jyotish क्या कहता है हल्दी के बारे में। लेकिन इस वीडियो से जुड़ी पूरी जानकारी के लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। और जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उन लोगों से हमारा अनुरोध है, प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस करना न भूले, जिससे आप हमारे किसी भी वीडियो की अपडेट देखना मिस न कर पाए। दोस्तों, शास्त्रों में हल्दी का एक अलग ही स्थान है। ये जितनी सेहत के लिए लाभप्रद है उतना ही धार्मिक कार्यों में भी इसका महत्व है। आज हम आपको यह उपाय बताएंगे जिसका आप उपयोग रोज करेंगे, आपकी ज़िंदगी पलट सकती है। यह उपाय आपकी किस्मत बदलने की ताकत रखता है। बल्कि इस उपाय के आपको घर में हमेशा Lakshmi जी का स्थान निवास होता है। घर में Lakshmi जी का निवास रहता है हमेशा। दोस्तों, हल्दी को लेकर ये मान्यता है कि अगर गुरुवार के दिन यदि आप कभी किसी शुभ कार्य के लिए बाहर जाते हैं तो भगवान गणेश की वंदना करके जाए और उन्हें हल्दी का तिलक लगाए, साथ ही अपने मस्तक में भी तिलक लगा कर निकले। ऐसा करने से आपका काम अवश्य पूरा हो जाएगा। गुरुवार के दिन पांच साबुत की हल्दी की गांठ ले ले और उसे एक कपड़े में बांध ले। इसके बाद इसे लॉकर, अलमारी, तिजोरी या फिर आप जहां भी पैसा रखते हैं उस स्थान पर रख दे। ऐसा करने से माँ Lakshmi का आशीर्वाद मिल जाता है और साथ ही धन की कभी भी कमी नहीं होती है, धन की कमी दूर हो जाती है। दोस्तों, घर की सुख शांति और समृद्धि के लिए घर का माहौल सकारात्मक होना बेहद ज़रूरी होता है। शास्त्रों के अनुसार यदि घर की बाउंड्री या दीवार पर हल्दी की एक रेखा बना दी जाए तो माना जाता है कि उस उपाय से घर में नकारात्मक शक्तियों का प्रवेश नहीं हो पाता है और हल्दी के इस उपाय से घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहती है, जीवन में संपन्नता आती है। साथ ही आर्थिक उन्नति के लिए दिया जलाते समय दिए के अंदर चुटकी भर हल्दी डालने से धन लाभ होता है, धन की कमी नहीं होती है। दोस्तों, जिन लोगों के जीवन में विवाह संबंध किसी भी तरह की बाधा आ रही हो तो उनके लिए शास्त्रों में रोज की पूजा के समय कुछ ऐसे हल्दी के उपाय बताए गए हैं जो बहुत ही लाभकारी होता है। ये उपाय है रोज के पूजा के बाद माथे में हल्दी का तिलक लगाना। इससे विवाह संबंधी कार्यों में सफलता मिलती है। इसके अलावा गुरुवार के दिन रोज पूजा में श्री गणेश को एक चुटकी हल्दी चढ़ाई जाती है। इससे विवाह संबंधी रुकावटें दूर हो जाती है। Vastu के अनुसार यदि आपके घर में किसी प्रकार का Vastu dosh है तो घर के कोनों में हल्दी का छिड़काव कर ले, इससे घर का Vastu dosh खत्म हो जाता है। दोस्तों, अगर आप रात में बुरे सपने देखते हैं तो उसकी वजह से आपको कई सारी परेशानियां का सामना करना पड़ता है। इसके लिए आप हल्दी की गांठ को किसी कपड़े में बांध लें और सोते समय आप इसे तकिए के नीचे रख दें। ऐसा करने से आपको बुरे सपने आपको परेशान नहीं करेंगे। अगर आपके पास धन नहीं रुकता है या पैसों की तंगी रहती है तो गुरुवार के दिन हल्दी और अक्षत लेकर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। इससे आपके घर में धन की कभी भी कमी नहीं होगी। तो दोस्तों, ऐसे और भी उपाय की जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहे और आपको हमारे साथ ऐसे और भी बेहतरीन उपाय जानना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। ये था मेरा आज का उपाय। आशा करता हूँ कि आप सभी को यह पसंद आई होगी।